हेलो कमांडोज, कैसे आप सभी लोग? और बताइएगा जरूर कि आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है बेटा, है ना, क्योंकि एग्जाम को जो है वो बहुत ज़्यादा वक्त नहीं रह गया है अभी भी, लेकिन अभी भी इतना वक्त है कि आप यदि अभी भी ठीक से पढ़ेंगे तो आपका एग्जाम निकल जाएगा, ठीक है ना। एक बार यहाँ दिसंबर का महीना निकला आपका, नवंबर दिसंबर ये महीने भी निकल गए, तो फिर बेटा फिर उम्मीदें कम होने लगती है, ठीक है ना। मैं वही बोलूंगा कि कोई भी चीज को पकने, जैसे हम बोलते हैं ना घर में हम खाना पकाते हैं तो there is a time कि, कि दाल पकना है तो कुछ समय लगेगा, है ना, सब्जी पकना है कुछ समय लगेगा। हर चीज कोई नूडल्स नहीं होती है कि दो मिनट में पक जाएगा, कि मैगी थोड़ी ना होती है हर चीज। तो ऐसी सफलता जो है कोई दो मिनट का नूडल्स नहीं है, ठीक है, उसमें आपको एक टाइम देना पड़ता है उसके लिए, ठीक है। तो आप सबको ऐसा मालूम है कि जो मॉर्फोलॉजी इन flowering plants के अंदर कुछ फैमिलीज उन्होंने ऐड की हैं, ठीक है। जैसे मेरे पास नया syllabus है उसमें उन्होंने जो है वो family Malvaceae, Cruciferae, Leguminosae, Compositae, Gramineae उन्होंने ऐड किया हुआ है, जबकि नई एनसीईआरटी में सिर्फ एक फैमिली दे रखी है उन्होंने, अरे सिर्फ सोलेनेसी दे रखा है, बाकी सब उन्होंने हटा दिया, ठीक है। तो अब जो ये, ये जो एडेड syllabus वाला पोर्शन है ये तो हमें पूरा करना पड़ेगा भाई, ठीक है। यदि अब जब तक एनटीए प्रॉपरली लिख कर ना दे दे कि भैया नहीं ये नहीं मानेंगे हम, जो National Medical Commission का जो रिकमेंडेशन है उसके अकॉर्डिंग नहीं इसके अकॉर्डिंग चलेगा, ठीक है, तो बात अलग है। पर हमारा फर्ज यह है कि जो syllabus आ चुका है, जिसके अकॉर्डिंग उन्होंने डायरेक्शन दिया है कि ये syllabus के अंदर रहेगा, वो सब हमको कवर करना है। अब कहां से पढ़ें हम, ठीक है। तो सिंपल सी बात है कि मैंने पहले भी आपसे कहा था कि कुछ भी ऐसा हिस्सा जो एडिशनली ऐड हुआ है इसके अंदर वो हम पढ़ाएंगे आपको, ठीक है। वो lecture आपको मिलेगा, आपको वो यूट्यूब पर भी मिलेगा, हर जगह मिलेगा जहां पर आप पढ़ सकते हैं वहां आपको अवेलेबल होगा वो चीज, ठीक है। तो उसी Series में आज मैं एक फैमिली कवर करूंगा, malvaceae family, ठीक है। चाहूं तो मैं एक साथ सब family Malvaceae, Cruciferae, Leguminosae, Compositae, Gramineae सब कवर कर सकता हूं, पर प्रॉब्लम क्या है उसमें आप याद नहीं रख पाएंगे, आप फीचर्स में कंफ्यूज कर जाएंगे, ठीक है ना, जो मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर उनमें कंफ्यूज कर जाएंगे। तो बेहतर है कि हम वन बाई वन फैमिली को हम तैयार करें, ठीक है। छोटा lecture होगा, एक बार देख लेंगे आप तो कोई बुराई नहीं बेटा, पढ़ना ही पड़ेगा, बुराई वाली बात ही नहीं है, अपने पास क्या चॉइस है कोई, we don't have any choice, हमारे पास कोई चॉइस नहीं है, हमको बस पढ़ना है, मतलब पढ़ना है, ठीक है। मैं हमेशा आपसे एक बात कहता हूं बेटा, ठीक है, कभी-कभी जी जलाने से जिंदगी रोशन हो जाती है, मेहनत कर लो एक बार, ठीक है, ठीक है, फॉर्च्यून बदल जाएगा। तो चलिए, तो हम बात करेंगे बेटा morphologyoffloweringplants में जो है हम जो है वो newsyllabus के अकॉर्डिंग देखेंगे, आज family malvaceae पे बात करेंगे, ठीक है ना। क्या कंटेंट आपको पढ़ना है, क्या एग्जाम के एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हो सकते हैं, वो सब मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट चीज, अ, हिस्सा है बेटा ये, तो याद ध्यान रखिएगा इसका, ठीक है। चलिए अब देखो बेटा, है ना, हम सब जानते हैं, हम सब जानते हैं कि जो सबसे फे-, सबसे, आ, यदि मैं पूछूं पूरी फा-, family malvaceae का सबसे, आ, फेमस जो प्लांट है, जिस प्लांट का बहुत बड़ा कमर्शियल इस्तेमाल है, बहुत बड़ा इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस है इसका, वो है cotton. Cotton is a cash crop के कॉटन, इट इज कॉटन के कॉटन जो है वो It is a source of fibre, ये फाइबर प्रोवाइड करता है, ठीक है। And it is a cash crop, ये एक प्रकार से नगद फसल के रूप में काम करता है। पर इंटरेस्टिंग बात है कि कॉटन का जो फाइबर है वो एनाटॉमिकली ट्रू फाइबर नहीं है। कॉटन का जो फाइबर है वो एनाटॉमिकली ट्रू फाइबर नहीं है, it is a seed hair. ये क्या होता है? ये होता है सीड हेयर होता है, ठीक है, सीड हेयर होता है, ठीक है। तो आ, हम जानते हैं कि मतलब एक तो हमें एग्जाम्पल पता होना चाहिए कि सबसे फेमस एग्जाम्पल Family malvaceae का रिप्रेजेंटेशन की बात करें, सबसे फेमस एग्जाम्पल होता है एक तो कॉटन। दूसरा क्या है? दूसरा है चाइना रोज के, चाइना रोज की बात करें हम, ठीक है, चाइना रोज के जो हिबिस्कस प्लांट हम बोलते हैं इसको, नॉर्मली हम क्या बोलते हैं, हिबिस्कस प्लांट कहते हैं। This is one of the another famous plant जो कि malvaceae family में आता है बेटा, ठीक है, है ना। देखिए आप हिबिस्कस प्लांट हम सब ने देखा है, हम सब ने देखा हुआ है हिबिस्कस प्लांट, ठीक है, Family malvaceae में आता है, ठीक है, है ना। चलिए और क्या एग्जांपल इसका है, देखो पहले तो हमको पता होना चाहिए, पहले तो हमको पता होना चाहिए कि इस फैमिली को, यदि malvaceae family को हम पढ़ रहे हैं तो इसमें ऐसे क्या है, ऐसे क्या चाँद तारे लगे, ऐसा क्या यूनिक है जो हमको पढ़ना पड़ रहा है, ठीक है। तो नंबर एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि एक तो एक सबसे बड़ी कैश क्रॉप जो होती है जो कॉटन है, कॉटन फाइबर जिससे मिलता है उस वो इस फैमिली में आता है। दूसरा one of the very common plant that is the hibiscus China rose, वो इसके अंदर आता है बेटा, ठीक है, है ना। देखिए आप, अब इंटरेस्टिंग बात, मोस्ट यूनिक फीचर जिस पर एग्जामिनर 99% एग्जामिनर इस पर क्वेश्चन करता है, ठीक है, मतलब ये बहुत यूनिक फीचर इसका, वो है प्रेजेंस ऑफ एपिकैलिक्स के एपिकैलिक्स का पाया जाना Family malvaceae की सबसे बड़ी कैरेक्टरिस्टिक है, it is the biggest characteristic है, सबसे बड़ी डिफरेंशिएटिंग कैरेक्टरिस्टिक है प्रेजेंस ऑफ एपिकैलिक्स। क्या देखो ये क्या है बेटा, ये तो हो गया कैलिक्स, ये कैलिक्स है, ये हो गया है कोरोला, ठीक है, बाकी एंड्रोशियम गाइनोशियम अंदर होंगे इसमें। तो कैलिक्स के बाहर हमको एक रिंग दिखाई पड़ती है, हमको उभार दिखाई पड़ते हैं, इसे बोलते हैं एपिकैलिक्स। क्या ईपी मतलब ऊपर, कैलिक्स से ऊपर ना, पहले ये बनेगा उसके बाद कैलिक्स देन कोरोला के। तो एपिकैलिक्स का पाया जाना, के याद कर लो यहीं क्लासमेट के, एपिकैलिक्स का पाया जाना malvaceae family की सबसे important characteristic, it is the one of the most important characteristic of the family Malvaceae. क्या? एपिकैलिक्स का पाया जाना, क्लियर, ठीक है। चलिए malvaceae family को बेटा कॉमनली हम क्या बोलते हैं, मेलो फैमिली कहते हैं, कॉटन फैमिली कहते हैं। malvaceae family को कॉमनली क्या बोलते हैं बेटा, इसको हम, इसको हम कॉटन फैमिली कहते हैं या मेलो फैमिली कहते हैं। इसमें 244 जीनस हैं इसके अंदर और तकरीबन 4225 के आसपास स्पीसीज इसके अंदर शामिल है बेटा, ठीक है। इसके सबसे फेमस मेंबर जो है वो क्या है, वो है हिबिस्कस, ओकरा मतलब भिंडी, लेडीज फिंगर भिंडी के, कॉटन एंड ककाओ, ठीक है। ककाओ जो मतलब जो कोको प्लांट होता है ना, कोको प्लांट के जिससे कोको मिलता है वो क्या होता है बेसिकली, वो ककाओ होता है, ठीक है। It is one of the most important plant जो Family malvaceae में आता है। और कोको का इस्तेमाल कहां करते हैं, चॉकलेट बनाने में करते हैं, ठीक है। देखिए थियोब्रोमा कोका ककाओ, के थियोब्रोमा ककाओ, इसके सीड जो होते हैं उनको हम कोको बीन्स कहते हैं हम, के इसका उपयोग चॉकलेट लिकर बनाने में होता है, चॉकलेट बनाने में, कोको बटर बनाने में इसका यूज होता है। और चॉकलेट ट्री को मतलब थियोब्रोमा कोको प्लांट जो malvaceae family का मेंबर है, इस चॉकलेट, इसे क्या बोलते हैं, चॉकलेट ट्री को क्या बोलते हैं, फ्रूट्स ऑफ गॉड के। ये फ्रूट्स ऑफ गॉड यानी जो कोको ककाओ फल होते हैं उन्हें फ्रूट्स ऑफ गॉड कहते हैं। और इनका मेडिसिनल इस्तेमाल भी होता है और ये एक प्रकार से स्टिमुलेंट, वासोडाइलेटर के रूप में इस्तेमाल किए जाते हैं और इनमें भी कैफीन के समान कंपाउंड इनके अंदर भी पाए जाते हैं, ठीक है। मूड एलिवेटिंग होते हैं चॉकलेट खाने में, इसलिए अच्छा लगता है। चॉकलेट खाने का बार बार मन क्यों करता है, क्यों कारण है चॉकलेट भी एडिक्टिव होती है, चॉकलेट भी एडिक्टिव होती है due to presence of some amount of caffeine and जिसके अलावा हम बोलते हैं थियोब्रोमिन, ये एडिक्टिव होते हैं, केमिकल होते हैं, ठीक है। देन कॉटन के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि सीड हेयर जो होते हैं वो जो बीजो, आ, जो सीड्स के ऊपर हेयर होते हैं बेटा वो क्या होते हैं, जो वो होते हैं कॉटन फाइबर होते हैं। तो एक्चुअल फाइबर यदि एनाटॉमिकली देखोगे तो वो स्क्लेरेन्काइमा टिश्यू से बना होता है, पर कॉटन फाइबर जो होते हैं दे आर एक्चुअली 90%, 90 से 99% क्या होते हैं, ये सेलुलोज होते हैं, कि ये 90 टू 90% सेलुलोज से बने होते हैं, ठीक है। चलिए तो पहले बात करते हैं अब Family Malvaceae के लीफ और स्टेम की, लीफ और स्टेम। अब मैं हमेशा क्लियर कर दूं आपको, आपको एग्जामिनर बिल्कुल जनरल फीचर नहीं पूछेगा। जब भी इस पोर्शन से क्वेश्चन आएगा तो एकदम जनरल क्वेश्चन नहीं आएगा, क्वेश्चन आएगा डिस्टिंक्टिव फीचर के ऊपर। गांठ बांध लो, जो भी Extra फैमिली ऐड की गई है उसके जो क्वेश्चन आएंगे वो डिस्टिंक्टिव फीचर के ऊपर आएंगे। जैसे मैंने बताया एक फीचर आपको एपिकैलिक्स, क्वेश्चन है एग्जाम का वो, ठीक है। इसके अलावा हम बात करते हैं तो देर आर सर्टेन, तो कॉमन फीचर को आप अवॉइड भी कर देंगे, एक बार पढ़ लेंगे चलेगा, पर डिस्टिंक्टिव फीचर दिमाग में रहना चाहिए बेटा, ठीक है, ठीक है। जैसे क्या लिखा है, द मेंबर्स ऑफ फैमिली, जो malvaceae family के मेंबर्स जो होते हैं वो झाड़ झाड़ियों के रूप में होते हैं, शाकी पौधों के रूप में होते हैं, कुछ ट्री और हमको लाइनास, लाइनास क्या होते हैं, tropical climber, lianas are the tropical climbers, tropical climber को क्या बोलते हैं हम, लाइनास बोलते हैं, ठीक है। इस रूप में देखने मिलता है, कॉमन फीचर, ठीक है। The leaves are borne alternatively and often palmately lobed and they can also be compound and palmately veined के। तो लीफ जो होती है वो अलग-अलग प्रकार की होती है, तो बोल रहा है आपसे लीफ जो होती है वो अल्टरनेट जो है वो अल्टर, अल्टरनेट जो है वो, अ, अल्टरनेट फाइलोटैक्सी, अल्टरनेट फाइलोटैक्सी को वो दर्शाती है वो, ठीक है। इसके अलावा पामेटली मतलब पामेट, मतलब पामेट का मतलब क्या होता है बेटा, यानी हमने पढ़ा हुआ लीफ की Morphology में पामेट का मतलब पिन्नेट, पामेट का मतलब होता है कि जो, जो जहां पे पेट्योल होता है उस तरफ डायरेक्शन होता है लीफ के कटाव का, तो ये पामेटली कंपाउंड, देखिए पामेट, ये क्या है, पामेट, यहां पे पेट्योल होगा, ठीक है, यहां पे इस पॉइंट पे क्या होगा बेटा, इस पॉइंट पे यहां पे पेट्योल होगा, तो इसकी तरफ डायरेक्शन, पूरा कटाव का जो डायरेक्शन है वो इसकी तरफ है, ठीक है ना, तो ये पामेट कंपाउंड लीफ कहलाता है, ठीक है। तो जब मिडरिब की तरफ होता है तो उसे क्या बोलते हैं, पिन्नेटली कंपाउंड लीफ कहते हैं उसको हम, ठीक है, है ना।
फिर stipules are found at the base of the leaf stalk. The leaf margin is in, entire in majority, पूरा लीफ मार्जिन क्लियर होता है यहाँ पे हमको दिखाई पड़ता है कि कटाव नहीं होता जनरली हमको, ठीक है, ठीक। फिर बोल रहा है आपसे वो कि the leaf margin, stipules are found in the at the base of the leaf stalk. Stipules का मिलना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यानी जिन लीव्स में स्टिप्यूल, मतलब इसका मतलब है malvaceae family में स्टिपुलेटेड लीफ होती है, malvaceae family में स्टिप्यूल वाली लीफ हमको देखने मिलती है। स्टिप्यूल क्या होते हैं बेटा, जो जहां पे लीफ, जहां पर लीफ का, अ, लीफ बेस जहां पे होता है, जहां पे लीफ बेस होता है वहां पर दो उभार दिखाई पड़ते हैं, उनको हम स्टिप्यूल्स कहते हैं, ठीक है। स्टेम में म्यूकस कैनाल, म्यूकस कैविटी हो सकती है, ठीक है। हेयर्स स्टेम पर प्रेजेंट होते हैं जनरली, उनमें आपको स्टार, आपको उभरे हुए हेयर दिखाई पड़ते हैं, स्टार लाइक पैटर्न भी उनमें दिखाई पड़ता है। नॉट वेरी इंपॉर्टेंट, पर एक बार पढ़ लीजिए इसको, ठीक है, है ना। देखिए this is the stipule, important है, ठीक है। स्टिपुलेट लीफ हमको फैमिली malvaceae में देखने मिलती है, ठीक है, क्लियर, ठीक है। फिर आते हैं फ्लावर्स एंड फ्रूट की बात करते हैं यहाँ पे, ठीक है। फ्लावर्स जो होते हैं वो क्या होते हैं बेटा, आइदर, uh, बॉर्न ऑन आइदर डेफिनेट और इनडेफिनेट एक्सिलरी इन्फ्लोरेसेंस, ठीक है ना। देखो इन्फ्लोरेसेंस की बात करें तो इसमें सॉलिटरी या साइमोस, सॉलिटरी या साइमोस प्रकार का इन्फ्लोरेसेंस के अंदर देखने मिलता है हमको, ठीक है। मतलब ये साइमोस रेसिमोस टाइप के हो सकते हैं। जो है मैंने कहा ना कि जनरली क्या था, सॉलिटरी है तो एक सिंगल फ्लावर लगेगा उसके ऊपर सिंगल, ठीक है, और इन्फ्लोरेसेंस है तो गुच्छ, ग्रुप बंच ऑफ फ्लावर लगेगा, तो जनरली वो साइमोस प्रकार का हमको देखने मिलता है। फ्लावर में ब्रेक्ट होता है, फ्लावर में आपको ब्रेक्ट, ब्रेक्ट देखने, ब्रेक्ट क्या होता है, it is the whorl of, whorl of, ऐसा ठीक से मैं पेन चेंज करता हूं। ब्रेक्ट का मतलब क्या होता है, it is the whorl of epicalyx, ठीक है। एपिकैलिक्स की जो रिंग होती है उसे क्या बोलते हैं, उसे हम ब्रेक्ट बोलते हैं, ठीक है, ठीक है, ब्रेक्ट होता है, ब्रेक्ट बोलते हैं इसको हम, ठीक है ना। एपिकैलिक्स की रिंग को हम ब्रेक्ट बोलते हैं, ठीक। फिर क्या लिखा है इसमें, सिमेट्री फ्लावर की क्या होती है, एक्टिनोमॉर्फिक होती है, इंपॉर्टेंट है, फ्लावर की सिमेट्री एक्टिनोमॉर्फिक होती है। The presence of epicalyx is the characteristic feature of the family. Family का सबसे यूनिक फीचर क्या होता है, फैमिली का सबसे यूनिक फीचर क्या होता है बेटा, वो होता है कि इसमें हम, हम कहते हैं कि इसमें हमको जो है वो, आ, एपिकैलिक्स जो है वो देखने मिलता है, ठीक है। इसके अलावा जो है फ्लावर में हमको नेक्टरीज भी देखने मिलती है, ग्लैंडुलर नेक्टरीज होती है, ग्लैंडुलर हेयर वाली नेक्टरीज हमको देखने मिलती है, ठीक है, है ना। फ्रूट जो होते हैं नट, कैप्सूल या साइजोकार्प में हो सकते हैं। तो जो कॉमन है, मल्टीपल चीजें यहां पर है, वो एग्जाम का क्वेश्चन नहीं है बेटा, जो यूनिक फीचर है, जो डिस्टिंक्टिव फीचर है, वो एग्जाम का क्वेश्चन है वो, ठीक है, क्लियर। देखिए आप क्या है epicalyx, this is the epicalyx, ठीक है।
ठीक है, ब्रैक्टेड फ्लावर हमको देखने मिलते हैं यहाँ पे, ठीक है, है ना, ब्रैक्टेड, ठीक, देख रहे हैं आप फ्लावर के। और एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर होते हैं, एक्टिनोमॉर्फिक मतलब रेडियल सिमेट्री वाले होते हैं बेटा, कहीं से भी काटोगे दो बराबर भागों में वो बढ़ जाएंगे वो, ठीक है। देखिए आप सब एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर है, हिबिस्कस के फ्लावर देख रहे हैं आप, ठीक है। कॉटन का फ्लावर है, कॉटन का साइंटिफिक नेम क्या था, गोसिपियम स्पीसीज, ठीक है, गोसिपियम। फिर इन्फ्लोरेसेंस की बात करते हैं हम, साइमोज होगा या सॉलिटरी होगा, इंपॉर्टेंट है बेटा, ठीक है। फ्लावर बाइसेक्सुअल होंगे, मतलब फ्लावर यदि बाइसेक्सुअल है तो हमने कहा ऐसा सिंबल बना सकते हैं हम, ठीक है। एक्टिनोमॉर्फिक है मतलब हम ऐसा सिंबल बना सकते हैं हम, ठीक है, है ना, एक्टिनोमॉर्फिक होते हैं। फिर क्या लिखा उसने, फिर लिखा है हाइपोगाइनस है, मतलब ओवरी क्या होती है, ओवरी होती है सुपीरियर के, हाइपोगाइनस है, ठीक है, हाइपोगाइनस फ्लावर में ओवरी होती है सुपीरियर, ओवरी होती है सुपीरियर के। एपीगाइनस में क्या होती है, ओवरी होती है इंफीरियर के। तो यहाँ पे क्या है, हाइपोगाइनस के हमने मैंने कहा है फ्लावर क्या होते हैं, हाइपोगाइनस फ्लावर होते हैं। पेंटामेरस होते हैं, पांच की सिमेट्री में होता है, पेंटामेरस होते हैं बेटा, ठीक है ना, क्लियर। एपिकैलिक्स, ब्रैक्टियोस एपिकैलिक्स जो होते हैं वो थ्री, थ्री टू सेवन होते हैं, फ्री होते हैं, ग्रीन कलर के होते हैं, और ये दे आर ट्रांसफॉर्म ब्रैक्टियोल्स, ये ट्रांसफॉर्म ब्रैक्टियोल्स कहलाते हैं। कैलिक्स क्या होते हैं बेटा, बोल रहा है कैलिक्स जो है, कैलिक्स की हम बात करें, सिंबल कैलिक्स का क्या यूज करते हैं, के यूज करते हैं हम। क्या होते हैं ये, पांच होते हैं, और गैमोसेपलस का मतलब है पांचों फ्यूज होते हैं, पांचों आपस में जुड़े होते हैं, फ्यूज होते हैं, क्या, ठीक है। और जनरली हमको क्या देखने मिलता है यहाँ पे, हमको वॉल्वेट एस्टिवेशन, वॉल्वेट एस्टिवेशन देखने मिलता है, वॉल्वेट एस्टिवेशन देखने मिलता है, याद रखना बेटा, ठीक है। एस्टिवेशन syllabus में है इसलिए इंपॉर्टेंट है बेटा, वॉल्वेट एस्टिवेशन देखने मिलता है। कैलिक्स जो है वो पांच सेपल से बने होते हैं, पांचों जुड़े होते हैं। गैमोसेपलस जुड़ा होता है, पॉली, पॉलीसेपलस मतलब अलग अलग होता है, ठीक है। कोरोला की बात करें, पांच होगा या इंफिनिटी, बहुत संख्या में होते हैं, पांच हो सकते हैं या पांच के मल्टीपल में कई सारे हो सकते हैं वो, ठीक है। पॉलीपेटलस होता है, अलग अलग होते हैं ये। ट्विस्टेड एस्टिवेशन हमको कोरोला में, कोरोला में हमको ट्विस्टेड एस्टिवेशन देखने मिलता है और वॉल्वेट देखने मिलता है कैलिक्स में। कैलिक्स में याद रखना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कैलिक्स में क्या देखने मिलता है, वॉल्वेट एस्टिवेशन, और कोरोला में देखने मिलता है ट्विस्टेड एस्टिवेशन देखने मिलता है, ठीक है। ये म्यूसिलेजिनस होंगे, म्यूसिलेज भी रिलीज करेंगे कोरोला, और अट्रैक्टिव होते हैं। एंड्रोशियम जो होते हैं वो इनफाइनाइट बड़ी संख्या में होते हैं और सब मिलके एक गुच्छा बनाते हैं, मोनोएडल्फस कंडीशन कहते हैं। मोनोएडल्फस कंडीशन में क्या होता है कि जो स्टेमन होता है उसके जो फिलामेंट होते हैं वो आपस में जुड़े होते हैं, एक गुच्छा बनाते हैं, एक सिंगल ग्रुप बनता है, इसलिए क्या बोलते हैं, मोनोएडल्फस बोलते हैं इस कंडीशन को, ठीक है। गाइनोशियम पेंटाकार्पलरी और पॉलीकार्पलरी होती है, ठीक है, पांच कार्पल पांच होंगे, ठीक है, या पांच से अधिक हो सकते हैं, और ये जुड़े होते हैं, सिनकार्पस होते हैं, जुड़े होते हैं, सिनकार्पस होते हैं बेटा। और एक्साइल प्लासेंटेशन देखने मिलता है, इंपॉर्टेंट है, एक्साइल प्लासेंटेशन देखने मिलता है, ठीक है। स्टिग्मा ऊपर की तरफ स्टिग्मा फ्री हो सकता है इसमें, देखो stigma style and ovary, carpel में क्या होता है, स्टिग्मा ऊपर होता है, फिर स्टाइल एंड ओवरी के, तो स्टिग्मा अलग अलग है, क्या होता है, ऐसा होगा कार्पल, कार्पल देखोगे तो जैसे तुमने चाइना रोज, चाइना रोज में तुमने देखा होगा ना, स्टिग्मा फ्री है, ठीक है, देन स्टाइल, देन ओवरी, ठीक है ना। तो हमको ये कैसे दिखाई पड़ेगा, ऐसे दिखाई पड़ेगा, ठीक है ना, है ना। सिन गाइनोशियम है, पेंटाकर्पलरी होती है बेटा या पॉलीकर्पलरी होती है, कई सारी होगी, या पांच के मल्टीपल में होगी या पांच होगी। सिनकार्पस सब की सब ओवरी आपस में फ्यूज होंगी, वो स्टिग्मा फ्री होगा। एक्साइल प्लासेंटेशन देखने मिलेगा हमको, ठीक है। फ्रूट जो है जनरली क्या होता है, कैप्सूल कहते हैं। जनरली इसके फ्रूट जो है वो लोक लोकुलिसाइडल कैप्सूल होता है, उसमें अलग अलग चैम्बर होंगे। लोकुलिसाइडल मतलब आपको अलग अलग चैम्बर्स वहां पर देखने मिलेंगे आपको, ठीक है ना, क्लियर। और सीड जो होते हैं नॉन एंडोस्पर्मिक होते हैं, उनमें एंडोस्पर्म नहीं होता है, उनमें सीड जो है उसके नॉन, यानी जो फैमिली malvaceae के सीड होते हैं उनमें एंडोस्पर्म जो है वो सीड के अंदर बड़ी मात्रा में नहीं होता, नॉन एंडोस्पर्मिक सीड हमको देखने मिलते हैं, ठीक है, क्लियर। पॉलिनेशन की बात करें हम तो मेजोरिटी ऑफ मेंबर जो है क्रॉस पॉलिनेशन शो करते हैं, ठीक है। और प्रोटेंड्री, यानी इनमें जो सेल्फ पॉलिनेशन को अवॉइड करने के लिए प्रोटेंड्री देखने मिलता है, इनमें सेल्फ पॉलिनेशन को अवॉइड करने के लिए प्रोटेंड्री देखने मिलता है। प्रोटेंड्री का मतलब ये होता है कि मेल पार्ट पहले डेवलप होता है फीमेल पार्ट की तुलना में, के pollen grain shed before the maturity of ovule, मतलब एक प्लांट में ओव्यूल के मैच्योर होने के पहले पॉलन ग्रेन बाहर निकल चुके होते हैं, इसलिए क्रॉस पॉलिनेशन देखने मिलता है, ठीक है। पॉलिनेशन मेनली किस होता है, इंसेक्ट्स होता है, ये एंटोमोफिलस होते हैं, क्लियर। कलर्ड फ्लावर एंटोमोफिलस होगा बेटा। malvaceae family में यदि हम फ्लावर के अरेंजमेंट की बात करें, फ्लोरल अरेंजमेंट की बात करें, तो हम क्या बोल रहे हैं बेटा, हमने कहा कि जो सेपल्स हैं उनमें वॉल्वेट एस्टिवेशन देखने मिलता है और वो फ्यूज होते हैं, गैमोसेपलस कंडीशन देखने मिलती है। पेटल्स जो होते हैं फाइव या फाइव के मल्टीपल में होंगे, इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन हमको देखने मिलता है, इसमें पॉलीपेटल्स होते हैं, ठीक है। स्टेमेन जो होते हैं फाइव होंगे या न्यूमरस संख्या में होंगे। पिस्टिल जो होती है वो आपस में फ्यूज होने पर बनी सिनकार्पस होती है बेटा, ठीक है। ओवरी जो है वो सुपीरियर पोजीशन में होगी, मतलब हाइपोगाइनस फ्लावर होगा। प्लासेंटेशन क्या होता है, एक्साइल होता है। ये सब एमसीक्यू है, पॉसिबल एमसीक्यू है, इंपॉर्टेंट, ठीक है ना, क्लियर, याद रखना है हमको। अब आता है फ्लोरल फॉर्मूला इसका, ठीक है। क्या बोल रहा है, बोल रहा है आपसे कि आपको यहां पर ब्रैक्टियल, आपको जो है वो ब्रैक्टियल्स की रिंग देखने मिलेगी आपको, मतलब आपको, आपको क्या देखने मिलेगा, आपको इपीकैलिक्स, यहाँ पे आपको इपीकैलिक्स जो है वो देखने मिलेगा। फिर क्या बोल रहा है आपसे, बोल रहा है ये एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर है। क्या बोल रहा है, बाइसेक्सुअल फ्लावर है। इपीकैलिक्स में तीन से तीन से सात आपको इपीकैलिक्स में तीन से सात आपको जो है वो, अ, अ, हिस्से ब्रैक्ट आपको देखने मिलेंगे। कैलिक्स में पांच सेपल है, पांचों फ्यूज है। कोरोला में पांच पेटल है, पांचों अलग अलग है, और ये इससे जुड़ा होता है एंड्रोजन पॉली। हम क्या, हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे यहाँ पर कि जो है वो बेसिकली जो एंड्रोशियम है वो इपी, मतलब इपीपेटलस कंडीशन देखने मिलेगी। पेटल के ऊपर हमको एंड्रोशियम जो दिखाई पड़ेगा, जो इन्फिनिटी संख्या में कई सारे हो सकते हैं। गाइनोशियम में हमने बनाया, हमने कहा कि ovary is superior, flower is hypogynous होगा, इसलिए हमने जी के नीचे क्या लगा रखा है, एक बार लगा रखा है, पांच या पांच के मल्टीपल में होगा। तो ये इंपॉर्टेंट है बेटा, एमसीक्यू यहां भी बनता है, है ना। फ्लोरल फॉर्मूला याद रखना है। और this is the floral diagram, आप साफ सब देख सकते हो इसमें, ठीक है।
आपको बाहर तरफ एपिकैलिक्स दिखाई पड़ रहा है, फिर कैलिक्स दिखाई पड़ रहा है, फिर अंदर आ रहे हो आप तो आपको क्या दिखाई पड़ रहा है, आपको ट्विस्ट से आपको दिखा, अंदर दिखाई पड़ रहा है कि अंदर आपको दिखाई पड़ रहा है कोरोला दिखाई पड़ रहा है, उससे जुड़े हुए आपको जो है वो स्टेमन दिखाई पड़ रहा है, बीचों बीच आपको जो है वो ओवरी दिखाई पड़ रही है। This is the floral diagram, याद रखना है बेटा, ठीक है। ठीक, देखिए ना, हम देख रहे हैं यहाँ पे फ्लावरिंग ट्विग को देख रहे हैं, यहाँ पे हम ओवरी का हम जो है वो ट्रांसफर सेक्शन देख रहे हैं, ओवरी का लोक्यूस दिखाई पड़ रहे हैं हमको, है ना, कंपार्टमेंट ओवरियन चैम्बर दिखाई पड़ रहे हैं। देन हम क्या कर रहे हैं बेटा, हम जो है वो, अ, एक फ्लावर को देख रहे हैं, उसमें एपिकैलिक्स भी हमको दिखाई पड़ रहा है, ठीक है। फिर वर्टिकल सेक्शन ऑफ फ्लावर को देख रहे हैं, देन फ्लोरल डायग्राम को देख रहे हैं यहाँ पे हम, ठीक है, क्लियर। फिर इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की बात करें हम तो जो इंपॉर्टेंट है बेटा, ओकरा या भिंडी या लेडीज फिंगर जो है साइंटिफिक नेम इसका है एवेल्वोसस एस्कुलेंटस या हिबिस्कस एस्कुलेंटस, ठीक है ना, ये नाम बेटा कॉमनली यूज किया जाता है इस समय, ठीक है। ये फूड का सोर्स फेमस सब्जियों में से एक है, ठीक है। इसके अलावा ऑयल एंड फाइबर के लिए जो कॉटन सीड ऑयल, कॉटन से ऑयल भी मिलता है, फाइबर यानी कॉटन से हमको ऑयल भी मिलता है, फाइबर भी मिलता है, फोडर भी मिलता है, पशु चारा भी मिलता है। तेल निकालने के बाद जो बचता है ना उसको पशु चारे में इस्तेमाल करते हैं, तो ऑयल मिलता है, फाइबर मिलता है और फोडर भी मिलता है, पशु चारा मिलता है कॉटन गोसिपियम से। फिर ऑर्नामेंटल प्लांट है चाइना रोज, हिबिस्कस रोजा साइनेंसिस के शू फ्लावर भी बोलते हैं कॉमनली इसको हम, ठीक है। Cotton rose hibiscus mutabilis cotton rose कहलाता है, ठीक है। मालवा और एल्थिया भी जो है वो ऑर्नामेंटल फ्लावर होते हैं बेटा, ठीक है, क्लियर। तो ये बात की हमने इसके इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की बात की हमने, ठीक है, है ना। अब नेक्स्ट जो फैमिली पर हम बात करेंगे वो है फैमिली क्रूसीफेरी। छोटा सा ही, मतलब मैं भले ही 20-22 मिनट के पार्ट होंगे बेटा, लेकिन एक फैमिली को ही हम एक बार में टारगेट करेंगे ताकि वो चीजें याद रहे हमें। अदरवाइज क्या कोई इन्फॉर्मेशन इतनी पट बहुत बोर होता है, मुझे मालूम है ये सब हिस्से बड़े बोर लगते हैं, पर ये इन्फॉर्मेशन दिमाग में रहना चाहिए, इसलिए मैं अभी मिक्स नहीं करूंगा इसको। तो अगले lecture में हम क्या करेंगे, उसमें हम केवल फैमिली क्रूसीफेरी के ऊपर बात करेंगे, ठीक है ना बेटा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बाय बाय।